तो हम मंगल की महादशा के बारे में बात कर रहे थे। अब तक हमने पंचम भाव तक के लिए बात की है। अगर आपके लगन चार्ट में मंगल एक से लेकर पांचवें भाव तक कहीं भी स्थित हो तो मंगल की महादशा आने पर आपको किस प्रकार के रिजल्ट मिल सकते हैं, इस वीडियो में छठे भाव के बारे में बात करेंगे। छठे भाव में अगर आपका मंगल स्थित है तो मंगल की दशा स्टार्ट होने के तुरंत पश्चात या स्टार्ट होते ही आप अपने मार्ग में जो भी चुनौतियां आ रही हैं, चाहे वो आपके कैरियर से रिलेटेड मार्ग में आ रही हैं, चाहे फाइनेंस को लेकर दिक्कतें आ रही हैं, उनसे बहुत जल्दी जल्दी निपटना शुरू कर देंगे। तो ऐसा मंगल आपको आपकी डेली लाइफ को लेकर बहुत ज़्यादा सक्रिय बनाएगा। आप छोटी से छोटी बात को बहुत ज़्यादा सीरियसली लेना शुरू करेंगे। आप अपने डेली लाइफ के छोटे से छोटे काम को भी काफ़ी ज़्यादा सीरियसली लेना शुरू कर देंगे। इस वजह से आपके करियर में सफल होने की बहुत अधिक संभावना है। लेकिन आपको ये देखना पड़ेगा कि मंगल आपके चार्ट में कौन-कौन से भावों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, यानी मंगल आपके चार्ट में जिन जिन भावों के स्वामी हैं उन भावों से रिलेटेड जो भी आपके जीवन में चुनौतियां और समस्याएं आ रही हैं, आप सबसे पहले उनसे निपटने की कोशिश करें। मंगल यहाँ अगर फायरी साइन में है तो आपको बेहतर तरीके से मदद कर सकेगा जो भी समस्याएं और चुनौतियां आ रही हैं उनसे निपटने के लिए। ऐसा मंगल की दशा आपके लिए इजी तो बिल्कुल नहीं रहने वाली है, क्योंकि मंगल की दशा के दौरान बहुत सारे आपके शत्रु बन जाएंगे। इवन आपके वर्क प्लेस पे या आपके डोमेस्टिक लाइफ में काफ़ी लोग शत्रु हो जाएंगे मंगल की इस दशा में। लेकिन आप हर प्रकार की चुनौती से काफ़ी सीरियसली निपटेंगे और अपने शत्रुओं को पराजित करने में बहुत हद तक सक्षम रहेंगे। मंगल अगर यहाँ वक्री स्थिति में है और तब अगर आपको मंगल की महादशा आ रही है तो आपके लिए समस्याओं और चुनौतियों से निपटना और ज़्यादा ईजी हो जाएगा। मंगल की महादशा के दौरान आप ये देखेंगे कि आपका जो गुस्सा है काफ़ी ज़्यादा भड़क जाएगा छोटी से छोटी बात को लेकर, तो थोड़ा इससे आपका डोमेस्टिक लाइफ का जो बैलेंस है वो बहुत हद तक बिगड़ सकता है। मंगल के यहाँ होते हुए आप अपने स्वास्थ्य पर भी काफ़ी ज़्यादा ध्यान देना शुरू कर देंगे। इससे आप अपने डेली लाइफ में या डेली एक्टिविटीज़ में काफ़ी ज़्यादा एक्टिव दिखेंगे। तो ऐसा मंगल आपको चुनौतियों का सामना करने में सक्षम तो बनाएगा, इसके साथ साथ वो आपको आपके दैनिक जीवन में या शारीरिक रूप से काफ़ी सक्रिय रखेगा। इस प्रकार का मंगल आपको फॉरेन ट्रेवल में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। लेकिन ये मंगल की दशा आपके रिलेशनशिप के लिए उतनी अच्छी साबित नहीं होगी, क्योंकि मंगल एक बहुत ही फायरी प्लेनेट है और फायरी प्लेनेट की जब भी दशा आती है तो आप अपने घर परिवार के लोगों, अपने रिलेटिव्स को भी कुछ वैसे ही ट्रीट करना शुरू कर देते हैं जैसे आप बाहर के लोगों को ट्रीट करते हैं या अपने शत्रुओं के साथ आप जैसा बिहेव करते हैं। तो ऐसी कंडीशन में अपना बिहेव थोड़ा सा आपको संतुलित रखने की आवश्यकता है। इस प्रकार की मंगल की दशा में आप अपने कार्य स्थल और अपने कार्य क्षेत्र में बहुत तेज़ी से एक बड़ा चेंज देखेंगे और वो चेंज किसी भी प्रकार का हो, चाहे उसमें चुनौतियों से भरा हुआ स्थिति हो, चाहे सामान्य स्थिति हो, आप उसको स्वीकार कर लेंगे बहुत जल्दी और उसको एडजस्ट करने में बहुत हद तक सक्षम रहेंगे। इसी प्रकार से आप करियर के लिए कुछ नए अवसर तलाश सकते हैं और जिसके लिए आप कितने भी ज़्यादा मेहनत कर सकते हैं।
ऐसा मंगल आपको आपके शारीरिक रूप से बहुत ज़्यादा सक्रिय बनाने के साथ साथ हर प्रकार की चुनौती और समस्या से निपटने के लिए बहुत हद तक सक्षम बनाएगा। इसके साथ साथ आपको कुछ फाइट्स का सामना करना पड़ सकता है अपने जीवन साथी के साथ भी। मंगल की यहाँ स्थिति है तो आप मंगल की दशा के दौरान जमीन जायदाद से जुड़े हुए झगड़ों में थोड़ा सावधानी जरूर बरतें, वरना आपको काफ़ी नुकसान झेलना पड़ सकता है। मंगल की दशा आपकी मेंटल लेवल को भी काफ़ी सक्रिय रखेगी, इस वजह से कोई ना कोई चिंता आपको हमेशा ही लगी रहेगी। अक्सर आपका अपने पड़ोसियों से, रिश्तेदारों से भी कभी-कभी विवाद होता रहेगा। इसके अलावा आपका चाहे कोई भी कितना नज़दीकी हो, अगर वो व्यक्ति आपसे शत्रुता रखता है या आपके अगेंस्ट कोई काम करता है तो आप उससे जमकर लोहा लेंगे। आप हमेशा हर प्रकार का वो व्यक्ति जो वास्तव में आपके अगेंस्ट खड़ा होता है या आपके अगेंस्ट कोई स्टेटमेंट देता है, आप उसको अपना शत्रु ही मानेंगे, भले ही वो आपका कितना भी नज़दीकी है। मंगल की इस स्थिति की वजह से आप अपनी दैनिक क्रियाओं को काफ़ी तेज़ी से निपटाने की कोशिश करेंगे। मंगल की दशा में आपके निर्णय और आपके एक्शन बहुत ज़्यादा फास्ट होंगे। मंगल की दशा के दौरान आपकी छोटी से छोटी गलती भी आपके ऊपर बहुत ज़्यादा भारी पड़ सकती है। मंगल की दशा में आप इधर उधर का काफ़ी सारा ट्रेवल करेंगे, इससे शारीरिक रूप से भी आप काफ़ी ज़्यादा सक्रिय और बिजी रहने वाले हैं। अब मंगल यहाँ डिपेंड करता है किसी पर्टिकुलर अगर दूसरे ग्रह के साथ बैठा है, जैसे मंगल हो सकता है बुध के साथ बैठा हो, तो ऐसा मंगल आपको अपनी दशा के दौरान तर्क वितर्क में काफ़ी सक्रिय बनाएगा और अपनी वाणी का और अपने कामों का जो प्रभाव है बहुत जल्दी आप दूसरों पर छोड़ेंगे। ऐसा मंगल वास्तव में आपको इतना ज़्यादा सक्रिय बनाएगा कि आप हर काम को तुरंत करना चाहेंगे। ऐसी स्थिति में आपके अपने कलीग्स के साथ और अपने बॉस के साथ कुछ हद तक आपके संबंध बिगड़ते हुए देखने को मिल सकते हैं। अब मंगल आपके चार्ट में जिन भावों के भी स्वामी हैं, यानी मेष राशि और वृश्चिक राशि आपके चार्ट में जिन भावों में भी पड़ रही हैं, उन भावों से संबंधित चुनौतियों से हमेशा ऐसा मंगल निपटने में आपको बहुत ज़्यादा सक्षम बनाएगा। इसके साथ साथ कोई भी व्यक्ति मंगल की महादशा के दौरान अगर आपसे झगड़ा करता है, विवाद करता है, आप तुरंत उससे निपट लेंगे। तो वास्तव में ऐसा मंगल आपको बहुत हद तक हेल्प करेगा जो जीवन में आपने टारगेट बना के रखा है कोई भी पर्टिकुलर, चाहे वो अपने कार्य क्षेत्र के लिए, चाहे अपनी डोमेस्टिक लाइफ के लिए। इसके साथ साथ ऐसा मंगल आपको भाइयों के साथ काफ़ी विवाद दे सकता है अगर अच्छी स्थिति में नहीं है तो, और अगर अच्छी स्थिति में है तो भी कभी-कभी, क्योंकि मंगल का ऐसा नेचर है वास्तव में, क्योंकि मंगल एक फाइटर की तरह है, ऐसे में अपने भाइयों के साथ आपको अच्छे रिलेशंस रखने चाहिए। ऐसा मंगल वास्तव में आपके ऊपर कोई पुलिस कार्रवाई या ऐसा एक्शन भी करवा सकता है, डिपेंड करता है आपका मंगल यहाँ कैसे स्थिति में है। इसके साथ साथ आपको मंगल की महादशा के दौरान आपके बारहवें भाव को भी देखना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर बारहवें भाव में कोई भी ऐसा ग्रह होगा, जैसे Rahu जैसा ग्रह हो या सूर्य जैसा ग्रह हो, तो उनका जो प्रभाव है वो भी मंगल पर रहेगा। अब अगर हम मंगल की दृष्टियों की बात करें तो यहाँ मंगल सबसे पहले देखेंगे आपके नाइन्थ हाउस को। नाइन्थ हाउस पर जब मंगल की ऐसे में दृष्टि पड़ती है तो ऐसा मंगल आपको दूर की यात्राओं में काफ़ी सक्षम बनाएगा, काफ़ी तेज़ी से यात्राएं करेंगे आप, इधर उधर का ट्रेवल बहुत ज़्यादा करेंगे, जिससे हो सकता है कभी-कभी आपको अपने काम या अपने प्रोफेशन की वजह से इधर उधर कहीं जाना पड़ सकता है, आप काफ़ी बिजी रह सकते हैं, तो थोड़ा मैरिड लाइफ और डोमेस्टिक लाइफ पर ध्यान कम ही दे पाएंगे। लेकिन ऐसा मंगल आपको दूर के लोगों से काफ़ी अच्छे से कनेक्ट करेगा, आपको इवन बहुत ज़्यादा फायदा करवाएगा दूसरे लोगों से। ऐसा मंगल आपको विदेश यात्रा भी काफ़ी तेज़ी से दे सकता है। इस प्रकार का मंगल वास्तव में आपको काम करने में बहुत ही ज़्यादा सक्रिय बनाएगा और तेज़ी से एक्शन ओरिएंटेड बनाएगा। तो आप कोई भी जो फैसला करेंगे उसके ऊपर आप काम करना बहुत जल्दी ही शुरू कर देंगे, जिससे आप और लोगों से काफ़ी आगे रहेंगे हमेशा। आप इवन अपना जो डिसीजन है वो भी समय से बहुत पहले ले लेंगे। लेकिन मंगल यहाँ स्थित है तो वास्तव में आपको शारीरिक रूप से कुछ खतरे जरूर हो सकते हैं, कोई ना कोई आपको बीमारी हो या कोई आपको शारीरिक रूप से चोट लगे, ऐसी संभावनाएं भी बनती हैं। इसके साथ साथ मंगल की दृष्टि आपके बारहवें भाव और आपके लगन पर रहेगी। लगन पर जो दृष्टि रहेगी उसकी वजह से आप एक बहुत फाइटर के तौर पे नजर आने लगेंगे दूसरे लोगों को। तो बहुत लोग आपसे ये शिकायत भी कर सकते हैं कि आपका जो बिहेव है वो काफ़ी चेंज हो चुका है मंगल की दशा के दौरान, और आप वास्तव में दूसरों को बहुत ज़्यादा डोमिनेट करते हुए नजर आएंगे, इवन अपने फैमिली मेंबर्स को भी। मंगल का दृष्टि बारहवें भाव पर होने से ये थोड़ा रिलेशनशिप के लिए उतनी अच्छी स्थिति हम नहीं बोल सकते। यहाँ पर अक्सर आपको कोई भी प्रकार की चोट लगती है, दुर्घटना होती है, तो ऐसे में आपको ब्लड से रिलेटेड इश्यूज हो सकते हैं। इसके साथ साथ मंगल की दशा में आपको अक्सर हॉस्पिटल में भर्ती होना पड़ सकता है। इसके अलावा मंगल की दशा के दौरान मंगल आपको फोर्स करेगा हर काम को बहुत ही पूर्ण रूप से करने के लिए। पर मंगल की दशा में आपको जो सबसे बड़ी दिक्कत आएगी वो ये आएगी कि आप बहुत सारे कामों में सक्रिय रहेंगे, जिससे आपका कोई भी एक काम पर पूर्ण फोकस नहीं रहेगा कभी-कभी, या फिर आप ऐसा होगा कि बहुत सारे कामों को एक साथ शुरू कर देंगे, जबकि आप किसी भी एक काम को पूर्ण रूप से स्टार्ट करने के बाद पूरा नहीं करेंगे। ये आपको एक बहुत बड़ा इश्यू आ सकता है। तो अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप मंगल की एनर्जी को कैसे यूज़ करते हैं, मंगल की एनर्जी को किस प्रकार से पॉजिटिव वे में यूज़ करते हैं, किस प्रकार से हैंडल करते हैं। अब आपको चंद्रमा को देखना पड़ेगा, क्या चंद्रमा का प्रभाव मंगल पर पड़ रहा है या मंगल का प्रभाव चंद्रमा पर पड़ रहा है। अगर चंद्रमा के साथ मंगल का कनेक्शन है तो आपको इमोशनली उतना ही ज़्यादा स्ट्रांग बनाएगा मंगल।